पेपर लीक मामला से जुड़ी ए खबर आप तक पहुचा रहा हैं आपको बता दें कि E.O.U ने 9 परिकशार्ति को नोटीस बेजा है E.O.U ने सभी को पूछताच के लिए बुलाया है 9 परिक्षार्टियों को नोटीस भेश कर उनको पूछताच के लिए बुलाया गया है EOU के तरफ से अब वावकों के साथ भी पूछताच की जाएगी आपको बता दें कि EOU कारियाले बुलाया गया इन सभी लोगों को आनुसंधान के दौरान पुलिस की अब तक की चानबीन सॉलवर गिरो के पास 13 परिक्षार्टियों के रोड कोड मिले थे चार को पुलिस ने पेपर लिग के समय ही गिरफतार कर लिया था और बाकी जो 9 परिक्षार्टी बचे थे उनके बारे में जानकारी के लिए EOU ने NTA को एक पत्र भी लिखा था NTA ने अपने जवाबे परिक्षार्टियों का प्रवेश पत्र भी भेजा था EOU को परिक्षार्टी के मुवाईल नंबर और पते की जानकारी मिली और इसी पते पर नोटिस बेचकर परिक्षार्टियों को पूछताच के लिए बुलाए गया है परिक्षार्टियों से सॉल्वर गिरों से जुडाव के बारे में सवाल किया जाएगा पेपर लीक मामले में पूलिस ने 13 आरूपियों को गिरफतार अब तक कर लिया है और नियूज 18 की खबर पार एक बार फिर से मुहर लगी है सक्षमता परिक्षार्टू की तिथी का ऐलान हो गया है 26, 27 और 28 जून को सक्षमता परिक्षार्टू का आयोजंग किया जाएगा इसमें करीब 85,000 अभ्यर्थी शामिल होंगे और इसके साथी BPSC ने भी प्रदाना ध्यापक और प्रदान सिक्षक की परिक्षा तिथी की गोशना कर दी है 28 जून को प्रदाना ध्यापक पद के लिए परिक्षा होगी दोपहर बारा बज़े से दोपहर ढ़ाई बज़े तक पटना और मुजबपरपूर में परिक्षा ली जाएगी ट्रेन के बीसिक सब्बोगी की खिड़की जो है वो टूटी है असमाजिक तत्वों ने पत्राव किया है जैनगर से नई दिल्ली की ओर ये ट्रेन जा रही थी आपको बता दें इस पत्राव में एक बच्चा जो है उसको चोट आई है साथी साथ दो और लोग है जिने और पत्तराव के दौरान आपको बता दें कि एक बच्चे को चोट लगी है दो और याक्री है जो कि घायल हो गहा है कहां से कहां जा रहे हैं? जा एक तिली जा रहे हैं क्या घटना हुई है? इस पत्थर मारे सीसा के उपर सीट को बैठे है मैंने बच्चे उसका हांग में सीसा लगा है सीसा कुप नहीं बढ़ा है कोई सुथा नहीं है अभी आया है क्या बोले है सीसा कर गिया है कहां से कहा जा रहे हैं? जा रहे हैं नहीं से गारी पर यह डिली जा रहे हैं